Towards civil disobedience movement यानी Non-Cooperation Movement के बाद Mahatma Gandhi और Congress के लोगों ने Civil Disobedience movement start करने की बात की। इससे पहले Non-Cooperation मूवमेंट्स को February 1922 में वापस ले लिया गया, कॉल्ड ऑफ कर ले लिया गया। कॉल्ड ऑफ करने के पीछे मुख्यतः दो कारण था। एक तो चौरी चौरा का इंसिडेंस, यानी कुछ लोगों ने ब्रिटिश पुलिस स्टेशंस पे हमला करके वहाँ के तकरीबन 22 अधिकारियों को एक घर में बंद करके जला दिया, जिससे जो Mahatma Gandhi का Non-Cooperation मूवमेंट्स था वह धीरे-धीरे वायलेंट होता चला गया। और इस वायलेंट होने के कारण Mahatma Gandhi ने डिसाइड किया कि जो भी सत्याग्रही हैं इन्हें दोबारा ज़रूरत है ट्रेनिंग देने की और इसके बाद जो है वो मूवमेंट शुरू करने की। यही कारण था जिसके चलते Mahatma Gandhi ने Non-Cooperation मूवमेंट्स को वापस ले लिया। Non-Cooperation मूवमेंट्स के वापस ले लेने के बाद Congress के बहुत सारे लोग ऐसे थे जो Mahatma Gandhi से और अंदरूनी उनमें तनाव चल रहा था। इसके पीछे कारण यह था कि बहुत सारे कांग्रेसी ऐसे थे जो चाहते थे कि इस तरह के बार-बार स्ट्रगल्स करने से, बार-बार मास मोबिलाइजेशंस करने से हमें कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा। इसीलिए वो इंडियन एक्ट 1919 के तहत जो उन्हें राइट्स मिला था कि काउंसिल्स के elections में वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपने डिमांड्स को पार्लियामेंट में रख सकते हैं, इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए चित्तरंजन दास और Motilal Nehru जैसे व्यक्तियों ने मिलकर Congress पार्टी के ही अंदर में एक नई political party स्टैब्लिश की, जिसे Swaraj Party का नाम दिया गया। एक तरफ तो इन political party को फ्रंट पे रखा गया ताकि आने वाले चुनाव में पार्टिसिपेट कर सके। दूसरी तरफ ग्रामीण क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा सिचुएशंस ख़राब चल रहा था। उस समय 1930 का जो वर्ल्ड Economic क्राइसिस था, इसके कारण कंडीशंस और बदतर हो गए थे और उस कंडीशंस के कारण जो है वो कई जगह खाने पीने वाली चीज़ों के महंगाई बढ़ गई थी। एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स बड़े पैमाने पर एक्सपोर्ट किए जा रहे थे और समस्याएं लोगों के सामने काफ़ी ज़्यादा उभर कर सामने आ रही थी। इन्हीं चीज़ों को देखते हुए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, जो वहाँ की न्यू टोरी गवर्नमेंट थी, उसने एक बिल पास किया और बिल या कह सकते हैं एक कमेटी फॉर्म किया और उस कमेटी का हेड जो है वो सर जॉन साइमन को बनाया गया। इस कमेटी का फंक्शन यह था कि ये कमेटी इंडिया आएगी और इंडिया के लिए नई कॉन्स्टिट्यूशंस का निर्माण करेगी।
लेकिन ये कमेटी जैसे ही इंडिया पहुंचती है, जिसे Simon Commission के नाम से भी जाना जाता है, इंडिया में इसका विरोध होने लगता है, स्लोगन गो बैक साइमन के नारे लगने लगते हैं। इस कमेटी के विरोध करने के पीछे कारण यह था कि इस कमेटी में जितने भी मेंबर्स थे, तीन मेंबर्स थे और तीनों ब्रिटिशर्स थे, इंडियन एक भी नहीं थे। तो इंडिया के लिए कानून बनाना है और एक भी इंडियन मेंबर्स नहीं है, यही कारण था कि इस कमेटी का विद्रोह किया गया, विरोध किया गया और उसी विरोध के दौरान जो है वो Lala Lajpat Rai की मृत्यु भी हो जाती है। लॉर्ड इरविन चाहता था कि इस तरह के जो भी विद्रोह हो रहे हैं, इन विद्रोह को शांत किया जाए। इसके लिए उसने राउंड टेबल मीटिंग को जो है वो अनाउंसमेंट किया कि राउंड टेबल मीटिंग होगी और उस राउंड टेबल मीटिंग में इंडिया को एक डोमिनियन स्टेट्स का स्टेटस दे दिया जाएगा, यानी कुछ डिसीजंस इंडियन लोग खुद ले सकते हैं। लेकिन Congress के कुछ लीडर नेहरू जी और सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग इस चीज़ से नाखुश थे, वो नहीं चाहते थे डोमिनियन स्टेट्स का कोई भी स्टेटस मिले। इसीलिए Congress ने दिसंबर 1929 में एक मीटिंग बुलाई लाहौर में और इस मीटिंग में ही डिसाइड किया गया कि इंडिया का अब जो डिमांड होगा ब्रिटिश गवर्नमेंट से, वो डिमांड होगा पूर्ण स्वराज का। और इसी डिमांड्स के तहत यह डिसीजंस लिया गया कि 26 जनवरी 1930 को इंडिया को इंडिपेंडेंस मानकर फर्स्ट बार जो है वो सेलिब्रेशंस किया गया। और यही वो डेट लाइन है जिसको फ्यूचर्स में आगे चलकर सेलेक्ट किया गया हमारा कॉन्स्टिट्यूशंस एक्सेप्ट करने के लिए। जो मीटिंग बुलाई गई थी डोमिनियन स्टेट्स बनाने के लिए राउंड टेबल मीटिंग, वो राउंड टेबल मीटिंग जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाती है। इसके बाद जो है वो सिचुएशंस और बदतर होते जाते हैं इंडिया के लिए। कई तरह के विद्रोह जगह-जगह होने लगते हैं। Mahatma Gandhi इधर चाहते हैं लोगों को यूनाइट कर कर, एक साथ जोड़कर एक नए तरीके से जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट का विद्रोह करना, और इसके लिए वो डिफरेंट सिचुएशंस और डिफरेंट पार्ट के लोगों को जो है वो, चाहे उनके कल्चर, ट्रेडिशंस, कस्टम्स अलग-अलग हों, उन सबको यूनाइट करके एक साथ जो है एक प्लेटफॉर्म पे लाकर ब्रिटिश गवर्नमेंट का विद्रोह करने का प्रयास करने लगे।